ऑल राइट, कैसे हो मेरे Jwala के Jwala को, welcome to just Padhle, जो कि class 9 का पूरे देश भर का सबसे ज्यादा चहीता चैनल है। और आज इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं बहुत ही अमेजिंग तरीके से drainage चैप्टर को पूरा का पूरा शुरू से लेकर एंड तक करेंगे, पूरी मस्ती के साथ करेंगे। और एक गारंटी और दे देता हूं कि इससे ज्यादा फन वाला और मस्ती लोडेड लेक्चर आपने नहीं देखा होगा, और क्रिस्प भी रखेंगे क्योंकि हो सकता है आपके उसमें ज्यादा समय नहीं हो। That being said, class 9th, let's jump right into it. Okay, तो लेट्स बिगिन drainage. बट उसके पहले अगर आप लोगों ने अभी तक Padhle की ऐप डाउनलोड नहीं की है तो मेक श्योर जाकर डाउनलोड कर लो, क्योंकि इसके फ्री नोट्स आप लोगों को वहां पर देखने को मिल जाएंगे। साथ में अगर आपने Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया तो वो भी कर लो, और WhatsApp चैनल भी ज्वाइन कर लो, और मुझे Instagram फॉलो नहीं किया तो वो तो कर लो। और इन सबसे ज्यादा जरूरी, अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई मेक श्योर सब्सक्राइब कर लो, हमें 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स बहुत जल्दी हिट करने हैं। ओके, तो लेट्स बिगिन drainage. देखो बड़ा सा चैप्टर है, फटाफट तुम लोगों को एक चीज दे देता हूं इस चैप्टर के अंदर हम क्या देखने वाले हैं। बड़ी सिंपल सी बात है, drainage वर्ड से डरना नहीं है कि भैया पता नहीं क्या होगा, कुछ नहीं है। drainage मतलब नदियों के बारे में बात करने वाले, जहां पर भी पानी हो रहा है उसके बारे में बात करने वाले। drainage का सिंपल डेफिनेशन पूछा जाए तुमसे जिंदगी में तो इतनी सी बात है, flow of water through well defined channels. इसका मतलब कि भैया ऐसा नहीं कि पानी फेंक दिया कहीं भी जा रहा है, अरे ऐसा अल्ती बल्ती जगह पानी नहीं जा रहा, पानी सिर्फ उसी जगह जा रहा है जहां पर प्रॉपरली चैनल डिवाइड किए हुए हैं। इधर का रास्ता है तो भैया इधर से ही जाएगा, और सालों से उधर चलता है वो, उसको बोलते हैं drainage सिस्टम, और कुछ नहीं। और बहुत सारे जब ऐसे चैनल्स होते हैं, बहुत सारे ऐसे ऊपर नीचे उतार चढ़ाव होते हैं, उसको drainage सिस्टम बोलते हैं। ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अब देखो एक वाटर डिवाइड करके कंसेप्ट है जो बहुत सारे बीच में आएगा। देखो कुछ नहीं है, हमारे दो दोस्तों के बीच में दरार कौन डालता है? एक कोई आ जाती है तो दरार डल जाती है कभी कभी, या फिर दो जब दो कप, एक कपल होता है तो उसके बीच में दरार कौन डालता है, या तो लड़की की दोस्त है तो लड़की। तो बेसिकली कहने का मतलब क्या है कि जो दरार डालने वाला है उसको डिवाइड करना बोलते हैं। सिंपल बात है, वैसे दो नदियों को या दो कोई भी वाटर बॉडीज को जहां पर बहुत सारा पानी है उसको डिवाइड करने की जगह वाटर डिवाइड बोलते हैं। ठीक है, अब देखो ये देखो, जैसे कि एक स्ट्रीम है, ये है, एक स्ट्रीम ये है, तो वाटर डिवाइड हो गया। फॉर एग्जाम्पल बड़ी सिंपल सी बात है भाई, पानी यहां बह रहा था, पानी यहां बह रहा था। अब अगर इन दोनों के बीच में एक ऊंची सी परत है या कोई ऊंची जमीन है कि इधर भी पानी और इधर भी पानी, तो वो वाटर डिवाइड हो गया। क्योंकि अगर वो नहीं होता तो पानी नदियां एक हो जाती ना, वो दोनों मिल जाते आपस में, पर वो नहीं मिल पाए। क्यों? क्योंकि बीच में वो कोई वाटर डिवाइड था, चाहे वो कुछ भी हो सकता है, एक पहाड़ भी हो सकता है, एक छोटी सी धरती का टुकड़ा भी हो सकता है, जमीन हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, चलो अब इंडिया के अंदर drainage सिस्टम की बात करेंगे। सबसे सबसे सिंपल सी बात है, देखो drainage सिस्टम इंडिया के जो है मेनली रिलीफ फीचर्स के कारण होते हैं। रिलीफ फीचर क्या होता है भैया? देखो कहीं पे जगह ऊंची है, कहीं पे नीची है, ठीक है, अरे इधर चला तो ऊपर गया, इधर चला तो नीचे गया, तो बस वही कहानी है, उसी के ऊपर पूरा drainage सिस्टम बेस्ड है। अब दो टाइप के, अब देखो drainage सिस्टम दो, हम दो चीजें पढ़ेंगे मेनली, एक रिवर पढ़ेंगे और लेक पढ़ेंगे, इसके अलावा चैप्टर में कुछ नहीं है। तो तुम लोगों का थोड़ा सा दिमाग में आसान कर देता हूं। drainage के अंदर दो चीजें पढ़ेंगे, रिवर्स और लेक्स। नदियों के बारे में पढ़ेंगे और तालाबों के बारे में पढ़ेंगे। जो नदियां होती है वो दो प्रकार की होती है, हिमालयन रिवर, पेनिनसुलर रिवर। बस इतना सा दिमाग लगाना आप तुम लोगों को। इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एग्जांपल्स हैं और सिर्फ और सिर्फ टॉपिक, मतलब अलग अलग टाइप के वो हैं कि हिमालयन रिवर्स के अंदर पांच छह, इसके अंदर पांच छह और कुछ भी नहीं है। ठीक है, अब हिमालयन रिवर्स और पेनिनसुलर रिवर्स, तो जहां से भी ये ओरिजिनेट होते हैं उस हिसाब से हमने इनके नाम दे दिए हैं, ठीक है। चलो सबसे पहले चर्चा करते हैं हिमालयन रिवर्स के बारे में। हिमालयन रिवर्स अब ध्यान से सुनते जाना, जो जो बातें मैं बोलते आ रहा हूं, जो जो हाईलाइट करते आ रहा हूं वो सुनते आना। देखो आईपैड लेक्चर का एक फायदा ये होता है कि तुमको पूरे टाइम स्लाइड्स दिखती रहती है, ठीक है। हिमालयन रिवर्स पेरेनियल, पेरेनियल मतलब कि भैया एवर फ्लोइंग है, बारिश आए ना आए, सूखा पड़े ना पड़े, इस साल बारिश नहीं हुई कोई फर्क नहीं पड़ता भैया, बेहतर रहेंगे। कभी तुमने देखा कि भैया बारिश नहीं है इसलिए गंगा रुक गई? नहीं रुकती है, वो हमेशा बहेगी, ठीक है। दूसरा इसका मतलब इनके में पानी जो है वो पूरे टाइम है। अब इनके अंदर पानी आता कैसे, नदियों के अंदर पानी कैसे आता है? तो पानी भैया दो तरीके से आ सकता है, एक तो बारिश से आ सकता है और दूसरा ग्लेशियर्स के मेल्ट होने से आ सकता है, ठीक है। तो melted snow from lofty mountains, Himalayan rivers के बोलते हैं क्योंकि हिमालय हिमालय पहाड़ है, उसके अंदर बहुत सारी बर्फ है, तो जब बर्फ पिघलती है, जब थोड़ी सी गर्मी बढ़ती है तो बर्फ पिघलती है और वो पिघल पिघल के पहाड़ों से नीचे आती है और जैसे नीचे आती है नदी बन जाती है। बहुत सिंपल सी बात है, बहुत ही सिंपल कहानी है, पता है। वो बस उसको डरावनी भाषा में एनसीईआरटी में लिखा हुआ है और डरावनी तरीके से तुम्हारे टीचर्स तुमको पढ़ाते हैं, उसके अलावा और कुछ नहीं है इसमें जिंदगी में, ठीक है। चलो दो सबसे इंपॉर्टेंट हिमालयन रिवर्स कौन कौन से हैं? इंडस और ब्रह्मपुत्र, और गंगा भी है, ठीक है। देखो अब इसके अंदर कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीजें चलती जाएंगी, कुछ कुछ कंसेप्ट्स है, कुछ कुछ वर्ड्स हैं जिनका एक्सप्लेनेशन तुम लोगों को करने वाला हूं, ठीक है। एक तुम लोगों से पूछा जाएगा कि भैया जॉर्ज क्या होता है, बहुत सारी जगह पर तुम्हें जॉर्ज देखने को मिलेगा। तो जॉर्ज बेसिकली ये होता है, क्या होता है, जब दो पहाड़ बीच में से आपकी नदी को काट दें, है ना, दो पहाड़ आपकी नदी के, ये देखो ये बीच में से आपकी नदी निकल रही है और इधर भी पहाड़ है, इधर भी पहाड़ है, तो जो बीच का एरिया है उसको बोलते हैं जॉर्ज, ठीक है। तो ये बेसिकली इस पूरे हिस्सा को जॉर्ज बोलते हैं, ठीक है। They cut through mountains making gorge. अरे भैया कट मतलब क्या होता है, देखो क्या होता है, over the period of time हजारों सालों से जो नदियां होती है वो बहती जाती बहती जाती, तो कई बार वो एक पहाड़ को टक्कर मार मार के मार मार के उसके बीच में से रास्ता निकाल लेती है। अब जब रास्ता निकाली तो जब बीच का रास्ता तो निकल गया, तो आसपास जो पहाड़ है इस पूरी इस पूरी जो पिक्चर होती है उसको हम जॉर्ज बोलते हैं, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, ऐसे ही हमको भी बिल्कुल ऐसा ताकतवर बनना है कि हम भी टक्कर मार मार के पहाड़ काट दें, ठीक है। चलो इरोजनल एक्टिविटी होती है। इरोजनल एक्टिविटी मतलब क्या होता है कि भैया जो सॉइल की लेयर है वो अपने साथ ले आता है, जिसको हम सॉइल इरोजन भी बोलते हैं, ठीक है। मिडिल, अब देखो ये कहां होता है, अपर कोर्सेस में। अपर कोर्स मतलब क्या होता है, देखो हमने जो नदी है ये कौन सी नदी के बारे में बात करें, हिमालयन रिवर्स के बारे में बात कर रहे हैं ना। अब हिमालयन रिवर्स कहां से फ्लो है, पहाड़ से। अब ऊपर सीधी सी बात है, पहाड़ से फ्लो है तो ये ऊपर से जब नीचे आता है पूरा पानी तो ये अलग अलग जगह पे अलग अलग चीजें होती है इसके साथ में, ठीक है। तो जो ऊपर वाला हिस्सा है उसको हमने क्या बोल दिया, अपर कोर्स। अपर कोर्स में क्या होता है कि अपने साथ में बहुत सारा सॉइल लेके आता है, बहुत सारे मिनरल्स लेके आता है जो पहाड़ के ऊपर थे उनको चिपका चिपका के अपने साथ नीचे ले आता है। फिर मिडिल कोर्सेज में जैसे जैसे आता है तो वहां पर मिएंडर्स बनाता है या ऑक्सबो लेक्स बनाता है। ऑक्सबो लेक क्या होता है बताता हूं। मिएंडर मतलब क्या होता है, देखो अब जैसे जैसे पानी नीचे आते जा रहा है वैसे वैसे स्लोप कम होते जा रहा है, है ना। भैया हमारा पहाड़ ऐसा है तो पानी आया तो बहुत स्पीड से चलो चलो चलो, पर बीच में क्या हुआ कि भैया जैसे जैसे स्लोप कम हुआ पानी की स्पीड हल्की हल्की कम होने लग गई, तो उस टाइम पे पानी क्या हुआ, पानी को जहां ढलान मिली वहां वो उधर चलने लग गया, ठीक है। अब फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल बड़ी सिंपल सी बात है, ठीक है, ये तुम्हारा पानी आ रहा है, है ना। अब पानी को मान लो कि इधर के साइड ढलान दिख रही है तो इधर आ गया, फिर जब थोड़ा सा थोड़ा सा पानी आया उसने देखा भाई ढलान किस साइड है, ढलान किस साइड है, इस साइड तो है नहीं, इस साइड तो ऊंचा है, अच्छा इस साइड नीचा, चलो इस साइड चलता है, फिर इस साइड चलता है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे जैसे अब जब बहुत स्पीड से आ रहा था तब तो अंधाधुंध पानी आ रहा था नीचे, है ना, पर जैसे जैसे स्पीड कम हुई तो क्या हुआ कि भैया जहां जहां उसको ढलान दिखी वहां वहां मुड़ने लग गया। तो इसका मतलब जब पानी ऐसे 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 होने लग जाता है, जहां ढलान मिलती है वहां होने लगता है, इसको बोलते हैं मिएंडर, ठीक है। अब ऑक्सबो लेक क्या होता है तुम लोगों को बताऊंगा फिर से आगे चल के, ठीक है, आने वाला है ये भी।
अब they also have well developed deltas. तो जैसे जैसे नीचे आता है, अब देखो नीचे जब नीचे आते आता है तो क्या होता है कि जो सैंड जो ऊपर से हमने नहीं देखा था कि अपर कोस्ट से बहुत सारा वो लेके आ रहा है, इरोड करके आ रहा है, है ना, बहुत सारा सॉइल आ रहा है, बहुत सारी मिट्टी आ रही है। तो जब वो नीचे आते जा रही है पानी के अंदर तो बहुत सारी मिट्टी है, और पानी जब बहुत तेजी से जा रहा है तो मिट्टी उसके साथ साथ जा रही है, पर जैसे ही पानी की स्पीड स्लो हुई तो मिट्टी क्या हुई, वो जो सॉइल क्या हुआ, वो धीरे धीरे जगह पर बैठने लगा, और जैसे जैसे बैठने लगा तो धीरे धीरे करके वहां पर एक पीस ऑफ लैंड बनने लग गया, ठीक है। तो जैसे जब पानी सबसे नीचे आ जाता है, मतलब उसके सबसे नीचे वाले कोर्स में होता है, जब वो समुद्र से मिलने ही वाला होता है, उस समय पे वो डेल्टास बनाता है। डेल्टास मतलब ये देखो, ये मतलब पानी से आपका बहुत सारा पानी ऐसे ऐसे हल्का हल्का डिवाइड होने लग गया। अब एक बड़ी सिंपल सी बात बताता हूं तुम लोगों को, चैप्टर का आधा से आधा कंसेप्ट मैं यही खत्म कर देता हूं। हर एक नदी जिसकी भी हम बात करने वाले हैं उस नदी का एक तो सोर्स पॉइंट होगा और एक डेस्टिनेशन होगी, बस इसके बीच की पूरी जर्नी हमको देखनी है। बड़ी सिंपल सी बात है, नदी ओरिजिनेट कहां से हुई, मतलब चालू कहां से हुई और खत्म कहां हो रही है। और हमेशा ध्यान रखना कि एक नदी का जो एंड है, बिल्कुल अंत है, वो समुंदर में होता है, ठीक है, चाहे वो आपका अरेबियन सी हो या बे ऑफ बंगाल। हमको दुनिया भर के नदियां नहीं पढ़नी, हमको इंडिया की पढ़नी है। इंडिया के आसपास दो ही, ये इंडिया है, इंडिया के आसपास दो ही ओशन है, इधर अरेबियन सी है और इधर बे ऑफ बंगाल है, ठीक है। तो हमको बस इनके बारे में ही जानकारी चाहिए जिंदगी के अंदर, इससे ज्यादा और कुछ नहीं चाहिए, ठीक है। तो हमको इसी पूरे रास्ते में देखना है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। अब पेनिनसुलर रिवर की थोड़ी चर्चा कर लेते हैं, फिर डिटेल में बाद में पढ़ेंगे। पेनिनसुलर रिवर बेसिकली क्या होता है, they are dependent on rainfall, मतलब अगर पानी नहीं आया तो पानी वो पेनिनसुलर एरिया में देखो जनरली क्या होता है, पेनिनसुलर जो रिवर्स होते हैं पेनिनसुलर एरिया में होते हैं। जैसे कि तुम देखो इंडिया में हिमालयन रिवर्स ऑब्वियसली बिल्कुल टॉप में नॉर्थ में होंगे जहां पर हिमालय है, और जो बाकी के पेनिनसुलर रिवर्स है ये देखो इस एरिया में, हमारे इंडिया के बीच में और नीचे वाले हिस्से में, ठीक है। चलो अगर सीजन ड्राई है तो बहुत जो बड़े बड़े रिवर्स है उनमें भी पानी बहुत कम होता है, ठीक है। और पेनिनसुलर रिवर जनरली छोटे होते हैं, ज्यादा लंबे नहीं होते, छोटे होते हैं, छोटू से होते हैं। हिमालय रिवर्स बहुत बड़े बड़े होते हैं, ठीक है। चलो कुछ जो है वो सेंट्रल हाईलैंड। अच्छा अब एक बात तुमको बता देता हूं मैं, ठीक है, एक बात तुमको बता देता हूं कि इंडिया का जो स्लोप है, इंडिया जो पूरा एक तुम अगर ऐसे देखो बिल्कुल ऊपर से तो इंडिया तुम लोगों को लगेगा कि हाँ भैया इंडिया ऐसे सतह है इंडिया की, तो इंडिया जो है ना हल्का सा ईस्ट की तरफ इंक्लाइंड है। इसका मतलब कि इंडिया का जो स्लोप है, मान लो ये वेस्ट है और ये ईस्ट है, तो इंडिया का जो स्लोप है वो कुछ ऐसा है, मतलब हमारी जो पूरी, हमारा जो पूरा देश है ना वो हल्का सा ऐसा टेढ़ा है, ठीक है। ऑल्दो हम बहुत ही स्लाइट मार्जिन से टेढ़ा है या बहुत बड़ा है इसलिए हमको फर्क फील नहीं होता कि भैया हम तो टेढ़े खड़े हैं, बट हल्का सा टेढ़ा है। तो इसका मतलब नेचुरली जो सारी नदियां हैं, सिर्फ हिमालय की नदियों को छोड़ के जो बाकी जो पूरे देश में नदियां हैं, वो ऑब्वियस सी बात है कि जिधर ढलान होगी उधर बहेंगी, तो मैक्सिमम नदियां वेस्ट से ईस्ट की तरफ बहती हैं। पर कुछ ऐसी एक्सेप्शनल नदियां होती हैं जो ढलान के अगेंस्ट जाती है, मतलब ढलान ऐसी है पर पानी इधर जा रहा है, ऐसी भी कुछ नदियां हैं। तो वो नदियों का नाम थोड़ा स्पेशल है, वो ध्यान रखना, ठीक है। जैसे कुछ सेंट्रल हाईलैंड में है और फ्लो टुवर्ड्स द वेस्ट, मतलब कुछ वेस्ट की तरफ जाती है, इसलिए स्पेसिफिकली लिखा हुआ है, ठीक है। चलो Most of the rivers of peninsular India originate for Western Ghats and flow towards the Bay of Bengal, ठीक है। तो ऑब्वियसली बात है ये हमारा कहां से ओरिजिनेट होगा, हमारा ओरिजिनेट होगा यहां से, ये, ये, अ, वेस्टर्न घाट से भी अगर ओरिजिनेट होता है तो ये जाएगा किधर, बे ऑफ बंगाल में, इस साइड, ठीक है, ये इस साइड जाएगा। बहुत बढ़िया। चलो अब हिमालयन रिवर्स के ऊपर डिटेल में चर्चा की जाए तो तीन मेजर हिमालयन रिवर्स हैं, कौन कौन से, इंडस है, गंगा है, ब्रह्मपुत्र। नाम ध्यान रखना, इंडस, गंगा, ब्रह्मपुत्र, इंडस, गंगा, ब्रह्मपुत्र, तीन सबसे इंपॉर्टेंट है, तीनों के ऊपर ही चर्चा करने वाले हैं हम, ठीक है। तीनों के अंदर क्या क्या चर्चा करने वाले, बड़ी सिंपल सी बात है, घबराना नहीं है, सिर्फ ये देखना है कि स्टार्ट कहां से हुआ, खत्म कहां हो रहा है और बीच में इनके अंदर कौन कौन सी नदियां और मिल रही हैं। देखो हर नदी के किस्मत में ये नहीं होता कि वो समुद्र से जा मिले, तो कुछ नदियां बड़ी नदियों में मिल जाती हैं, जैसे कि नर फॉर एग्जांपल यमुना है, तो यमुना खुद समुद्र में नहीं जाती है, यमुना बीच रास्ते में गंगा से मिल जाती है और बोलती है कि देखो मेरी इतनी जर्नी थी, अब मुझे यहां से आगे आप लेके जाओ, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। इंडस रिवर सिस्टम की बात करते हैं, कहां से ओरिजिनेट होता है, तिब्बत नियर लेक मानसरोवर। ये ध्यान रखना, इंडस जो है वो इंडिया के अंदर चालू नहीं होती है, इंडस नदी जो है वो इंडिया के अंदर चालू नहीं होती है, वो चालू होती है, अ, तिब्बत में नियर मानसरोवर, ठीक है। वेस्ट में फ्लो होती है, फ्लोइंग वेस्ट, ये देखो ये इस टाइप से मैं तुमको पूरा खबर बताता हूं। ये देखो हमारे ये, ये यहां से चालू हुई है ना तिब्बत के अंदर, अब यहां से चलते चलते ये इधर आने लगी। अब तुम बोलो भैया पानी ऊपर, अरे <laughs> ऊपर नहीं जा रहा है भाई, मैं ऊपर चलते जाऊंगा तो थोड़ी जम्मू कश्मीर पहुंच जाऊंगा, ये तो नॉर्थ साउथ बता रहा है बस, ठीक है। ये पहाड़ है यहां पर बहुत सारे, तो पहाड़ों के हिसाब से जहां जहां पहाड़ के ढलान है उस टाइप से वो नदी फ्लो होते जा रही है। तिब्बत से चालू हुई, यहां से फिर जाती है वेस्टर्न तरीके, वेस्टर्न जगह पे, मतलब इस साइड जाती है और फिर इंडिया के अंदर आती है। इंडिया में भाई जम्मू एंड कश्मीर के अंदर जाती है, फिर इधर से निकल के पाकिस्तान पहुंच जाती है, ठीक है। चलो अब यहां पर क्या है, जॉर्ज बनाती है, जहां पर ये इंडिया में एंटर होती है इन द इन लद्दाख डिस्ट्रिक्ट। तो ये एंटर कहां से होती है भैया, लद्दाख डिस्ट्रिक्ट से एंटर होती है, और इस पोर्शन पे एक बढ़िया सुंदर सा जॉर्ज बनाती है। पिक्चर्स के मतलब कि फोटो जाने के बढ़िया जाके आप इंस्टाग्राम के फोटोज खींच सकते हो, बहुत सारे लाइक्स निकाल सकते हो, इस प्रकार की सुंदर सी चीजों दिखती है, ठीक है। चलो अब कौन कौन से ट्रिब्यूटरीज हैं इसके, ये ध्यान रखना। हर नदी की तुमको ट्रिब्यूटरीज और डिस्ट्रीब्यूटरीज ध्यान रखना। ट्रिब्यूटरीज मतलब कि कौन कौन सी नदियां इसमें मिल रही हैं, और डिस्ट्रीब्यूटरी मतलब कि ये नदी आगे जाके किन नदियों में बट रही है। तो चूंकि इंडस एक बहुत बड़ी नदी है तो ये आगे जाके किसी में बटेगी नहीं, इसके अंदर छोटी छोटी नदियां मिल जाएंगी। कौन कौन सी है, ज़स्कर, नुब्रा, श्योक, हुंजा, ठीक है। ये चार पांच नाम याद रखना, इसमें समझने से कुछ नहीं, बस याद देखो, जो याद रखने से याद। तुम्हारा, तुम्हारे पूरे परिवार का नाम तुमको याद है, वो इसलिए याद नहीं क्योंकि तुमको समझ में आया, तुमको याद हो गया इसलिए याद है, ठीक है। चलो अब इंडस जो है वो कहां कहां से फ्लो होती है ध्यान रखते हैं ना, बल्तिस और गिलगिट, ठीक है। फिर सतलज, बीज, रवि, चेनब और झेलम ये सब ज्वाइन करती हैं इंडस के अंदर, मिठानकोट इन पाकिस्तान। तो ये ध्यान रखना कि भैया ये देखो ध्यान से देखो, ये पाकिस्तान का मैप है। अब इसमें अगर तुम ध्यान से देखो तो सतलज, रवि, चेनाब, झेलम, ये सब जो नदियां हैं, ये हमारा जम्मू कश्मीर खत्म हो गया, ठीक है। ये जो एरिया है इसको पता नहीं पाकिस्तान वाले क्यों इतना बोलते हैं अपना अपना, पर है तो हमको भी पता है कि अपना ही है, ठीक है, तो उनको छोड़ो, इग्नोर करो। अब यहां से गए इंडस में और इंडस से मिलकर फिर आगे नीचे चले गए। अब एक बात इसमें खूबसूरत बात ध्यान रखने वाली यह है कि इंडस नदी जो है वो स्टार्ट किसी और कंट्री से हो रही है, फिर बीच में इंडिया में पहुंच रही है, फिर पाकिस्तान में जा रही है, तो एक ही नदी जा सब जगह रही है। पर तुम देखो कि भले इंडिया और पाकिस्तान के बीच में कैसी भी दुश्मनी हो, पर इंडस नदी को कोई नहीं रोक सकता। आप एक दरार बना सकते हो, एक बॉर्डर बना सकते हो, पर आप नदी को मना नहीं कर सकते ना कि फ्लो मत हो, और हम रोक भी नहीं सकते, अगर रोका तो बाढ़ आ जाएगी, ठीक है। तो इसलिए इंडस पैक्ट है, इंडस बहुत सारी नदियों के ऊपर इंटरनेशनली साइन भी करती हैं कंट्रीज कि भैया हम इतना पानी रखेंगे, आप इतना पानी रखो और अब इसके ऊपर आके लड़ाई झगड़ा मत करना, ठीक है। तो अब पाकिस्तान कल को आके नहीं बोल सकता कि अरे यार तुम्हारे यहां से पानी आ रहा है तो तुम इतना यूज क्यों कर रहे हो, और ना ही इंडिया ये बोल सकता है कि हमारे यहां से पानी जाएगा हम इसको गंदा करके भेजेंगे, ये नहीं हो सकता, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। इंडस प्लेन का स्लोप थोड़ा जेंटल है, पूरी लेंथ इसकी 2900 किलोमीटर, ध्यान रखना। और इंडिया में सिर्फ और सिर्फ वन थर्ड पार्ट है इसका, वन थर्ड पार्ट है, ठीक है। बाकी मैक्सिमम पार्ट इसका पाकिस्तान में। ये देखो, ये फोटो बताना चाह रहा है कि कैसे एक नदी दो देशों के बीच में डिवाइड हो रही है, ठीक है। अब आते हुए गंगा के ऊपर। गंगा हमारी जो सबसे ज्यादा पवित्र नदी है और हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। गंगा को सबसे पहले जब वो स्टार्ट होती है तो उसको भागीरथी बोलते हैं, गंगोत्री ग्लेशियर से स्टार्ट होती है और फिर जब ये अलकनंदा में मिलती है, अलकनंदा एक अलग नदी है, ठीक है, तो ध्यान रखना, गंगोत्री ग्लेशियर है। अब चलो मैं तुमको फोटो ही बता देता हूं ना, ये देखो, ये तुम्हारी सारी नदियां हैं, हमें गंगा के बारे में चर्चा करनी तो ये रहा गंगोत्री ग्लेशियर। अब ध्यान से सुनना, गंगोत्री ग्लेशियर। अब ग्लेशियर बेसिकली क्या होता है, हिमालय, ऑब्वियसली बात है हिमालयन रिवर है, हिमालय पहाड़ है, उसके ऊपर बहुत सारी बर्फ है, बहुत सारे ग्लेशियर है। ग्लेशियर, ग्लेशियर मतलब क्या होता है कि बर्फ के बहुत बड़े बड़े पहाड़, मतलब वो पहाड़ी बर्फ से बने हुए, इतनी सारी बर्फ, ठीक है। तो गंगोत्री, उस ग्लेशियर का नाम हमने गंगोत्री रख दिया है। अब वो है हिमालय में। अब क्या हुआ कि वो पिघली, पिघल के नदी बनी और नदी बन के नीचे आई, तो जब वो गंगोत्री से पिघली तब हम उसको क्या बोलते हैं, भागीरथी। तब हमने उसका नाम गंगा नहीं रखा, तब हम उसको भागीरथी बोलते हैं। फिर जैसे ही नीचे वो आती है तो नीचे आके वो अलकनंदा नदी से मिल जाती है। देखो ये अलकनंदा नदी है, ठीक है। तो देवप्रयाग नाम की जगह पे अलकनंदा और भागीरथी ये दोनों मिल जाती है और यहां से आगे चालू होती है गंगा, ठीक है। तो गंगा क्या है, Ganga is equals to Bhagirathi plus Alaknanda, ठीक है। कहां से स्टार्ट होती है, गंगोत्री ग्लेशियर से स्टार्ट होती है। गंगोत्री ग्लेशियर से नीचे कौन आता है, भागीरथी आती है। भागीरथी के अंदर देवप्रयाग नाम की जगह में कौन सी नदी मिक्स होती है, अलकनंदा। तो अलकनंदा और भागीरथी दोनों मिक्स हुए और आगे चल के गंगा बन गई, ठीक है, बहुत बढ़िया। हरिद्वार में गंगा जो है it emerges from the mountains to on to the plains. तो बेसिकली ये ध्यान रखना कि गंगा कहां से आ रही है भैया, गंगा आ रही है माउंटेन से, माउंटेन से। अब ऑब्वियसली बात है पूरे पूरे हिंदुस्तान में तो माउंटेन्स है नहीं, तो जैसे ही नीचे नीचे आएगी तो हरिद्वार वाले एरिया में वो माउंटेन से प्लेन्स में कन्वर्ट होती है। मतलब कि ये अगर ये वाला पोर्शन माउंटेन्स और ये वाला पोर्शन प्लेन्स है, तो ये जो एरिया है ये हरिद्वार है। हरिद्वार में, हरिद्वार वो जगह है जहां पर आपकी गंगा नदी जो है वो पहाड़ों से निकल के प्लेन रास्ते पर पहुंचती है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। ये देखो भागीरथी और अलकनंदा का जो कॉन्फ्लुएंस है, ये इधर से आ रही है एक नदी, इधर से आ रही है एक नदी और यहां से निकली गंगा, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। अब गंगा के अंदर बहुत सारे ट्रिब्यूटरीज है, कौन कौन सी, यमुना, घाघरा, गंडक और कोसी, ठीक है। चलो अब यमुना की बात करते हैं। यमुना कहां से चालू होती है, यमुनोत्री ग्लेशियर से चालू होती है। सेम चीज है ना, यहां पर है क्या, ये रहा यमुनोत्री ग्लेशियर, यहां से यमुना चालू होती है। और आखिरी में देखो चालू तो ये सब दूर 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 हो रही है, पर आखिरी ये देखो केदारनाथ, बद्रीनाथ है ना, यहां चालू तो दूर दूर हो रही है, पर ये आखिरी में चल के एक दूसरे से जुड़ भी जाती है। जैसे यमुना है तो यमुना को अगर तुम ध्यान से देखो तो चली आई चली आई चली आई और यहां पर आके गंगा से मिल गई। ये तुम्हारी गंगा नदी भी आ रही है यहां से, यहां से यमुना नदी भी आ रही है। गंगा और यमुना बहुत टाइम तक पैरेलल चलती है, ठीक है। ये ध्यान रखना कि गंगा और यमुना दोनों बहुत टाइम तक पैरेलल चलती है, इसलिए हमेशा हम साथ में नाम लेते हैं गंगा यमुना, गंगा जमुना। तो गंगा यमुना गंगा जमुना बार बार इसलिए बोलते हैं क्योंकि नदियां पैरेलल चलती है और फिर एक टाइम पे आके यहां पर ये मिल जाती है, ठीक है। तो मिल जाती है गंगा के अंदर, क्योंकि ऑब्वियसली गंगा बड़ी नदी है, यमुना छोटी नदी है, तो यमुना गंगा में आके मिल जाती है और फिर आगे गंगा ही चलती है, ठीक है। बहुत ही बढ़िया।
ओके, इलाहाबाद में मिलती है, कोई पूछे कहां मिलती है तो भैया इलाहाबाद में मिलती है, बड़ा ध्यान रखना। घाघरा, गंडक, कोसी, ये जो है ये भी नेपाल में ही राइज होती है और ये भी आगे चल के गंगा में ही मिल जाती है, ठीक है। अब ये एक बात ध्यान रखना कि ये नदियां जो है ये आती नेपाल से है, बट दिक्कत क्या होती है कि जैसे ही नेपाल से आती है, ये देखो ये तुम्हारी तीन नदियां आ रही है, ये गंडक, कोसी, घाघरा। अब ये जब नदियां आती है तो यहां पर बहुत सारा फ्लड लेके आती है, इसलिए तुम देखते होगे कि आए दिन खबर आती है कि भैया उत्तर प्रदेश में या फिर ये वाला जो एरिया यहां पर बहुत सारे फ्लड्स आ गए, ठीक है, बाढ़ आ गई। क्यों आती है? क्योंकि भैया ये नदियां एकदम से वहां से फ्लो होती है, स्पीड से फ्लो होती है, तो इसलिए बाढ़ आने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है। चलो, बाढ़ आने का एक फायदा भी होता है, वैसे तो नुकसान ही होता है क्योंकि भाई जान मान को सबको हानि होती है, पर एक फायदा छोटा सा ये होता है कि चूंकि बाढ़ आया थी तो सॉइल की लेयर जो होती है, अब क्या होता है कि वो आती नदियां तो ऊपर से हिमालयन रिवर से सारी, तो हिमालय में से बहुत सारे अच्छी क्वालिटी का सॉइल अपने साथ में लेके आती है, और जैसे ही बाढ़ आती है और पानी वहां ठहर जाता है तो जो सॉइल है वो बहुत अच्छी क्वालिटी का हो जाता है, क्योंकि जितने भी हिमालय के जितने भी अच्छे न्यूट्रिएंट्स थे, अच्छे मिनरल्स थे, अच्छा सिल्ट था, अच्छा क्ले था, वो सब वहां पर जमने लग जाता है, तो सॉइल की क्वालिटी बढ़ जाती है। तो जब सॉइल की क्वालिटी बढ़ जाती है तो जब आप अगली बार खेती करोगे तो बहुत अच्छी क्वालिटी की खेती होगी, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। The main tributaries from peninsular, ये देखो अब वही अगेन देखो कुछ नाम ऐसे हैं जो तुम लोगों को अब स्लाइड जरूर रीड करते चलना है, ऐसा नहीं कि भैया मैं पढ़ा रहा हूं तो तुम स्लाइड्स को छोड़ते जा रहे हो, ठीक है। चलो अब ट्रिब्यूटरीज के साथ में गंगा जो है वो ईस्टवर्ड जाती है फरक्का में, वेस्ट बंगाल में, और ये जो है गंगा डेल्टा का सबसे नदर्न मोस्ट पॉइंट है। अब तुम बोलोगे भैया नदर्न मोस्ट पॉइंट, देखो मेरी बात सुनो, ये रहा तुम्हारा गंगा का डेल्टा यहां पर, ठीक है। गंगा जो है अल्टीमेटली यहां पर जाके समुद्र से मिलने वाली है, कोई भी नदी चाहती समुद्र से मिलना है तो गंगा यहां पर समुद्र से मिल रही है, तो ये जो सबसे ज्यादा नदर्न मोस्ट एरिया है ना, ये है तुम्हारा फरक्का इन वेस्ट बंगाल, ठीक है। यहां से जो नदी है वो बाइफर्केट हो जाती है Bhagirath Hooghly and flow southward to deltaic plains of Bay of Bengal, ठीक है। तो यहां से आपकी जो नदी है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है और यहां से फिर आगे चल के समुद्र में मिल जाती है, ठीक है। चलो मेन स्ट्रीम जो है वो southwards in Bangladesh and is join and is joined by Brahmaputra. अब देखो क्या होता है कि जो मेन स्ट्रीम है बहुत पोर्शन जो है वो इधर भी फ्लो होने लग जाता है बांग्लादेश की तरफ, और बांग्लादेश के अंदर ये ब्रह्मपुत्र से मिल जाती है। अब देखो ध्यान से क्या हो रहा है कि अभी तक तो गंगा और ब्रह्मपुत्र, अभी तक तो गंगा यमुना ब्रह्मपुत्र तीनों अलग थी, बीच में यमुना आके मिल गई किससे, गंगा से। अब गंगा और ब्रह्मपुत्र दोनों नदियां भी मिल जाती हैं, समुद्र में जाने से पहले ये दोनों नदियां भी मिल जाती है और फिर जाके समुद्र में जाती है। ये देखो इस पोर्शन में ये इधर से आई गंगा, इधर से आई ब्रह्मपुत्र, यहां पर मिल गई वेस्ट सॉरी बांग्लादेश के अंदर मिल गई आपकी, ठीक है। ये देखो and flows floats into Bay of Bengal, ठीक है। चलो ये देखो बांग्लादेश में uh, वो होती है, फिर डाउन स्ट्रीम। अब देखो जब ये ध्यान से सुनना, अब ध्यान से सुनना, जब गंगा और ब्रह्मपुत्र दोनों नदियां मिल जाती हैं, कहां मिलती हैं, बांग्लादेश में, तो जब ये दोनों मिल जाती है उसके बाद में इसका नाम मेघना हो जाता है। तो मेघना is equals to Ganga plus Brahmaputra, ठीक है। बहुत ही बढ़िया, आगे बढ़ते हैं जिंदगी में, इसलिए हम इसको यहां पर मेघना बोलते हैं। अब ये जो माइटी रिवर है, माइटी क्यों बोलते हैं, क्योंकि भैया गंगा भी बहुत ही बड़ी नदी, ब्रह्मपुत्र भी बहुत ही बड़ी नदी, और बहुत ही बड़ी दोनों नदियां मिल जाती हैं आपस में, साथ में मिलकर मेघना बनाती है और फिर बंगाल में फ्लो हो जाती है, ठीक है।
अब इस रीजन में डेल्टा फॉर्म हो जाता है। डेल्टा मैंने तुम लोगों को बताया था कि जब भी कोई नदी समुद्र से मिलने वाली थी तो उस टाइम तक उसकी स्पीड बहुत कम हो जाती है। भाई चली कहां से, हिमालय से बहुत तेजी से चली, जैसे जैसे आगे बढ़ रही है वैसे वैसे उसकी स्पीड स्लो होना ही है, क्योंकि वहां से तो बहुत तेजी से ऐसे नीचे गिर के आ रही है वो। और जैसे नीचे तुम देखो ना, जब स्कीइंग करते हैं, हम देखते हैं ना कि टीवी के अंदर कोई सी कर, स्कीइंग करता है तो क्या होता है कि भैया जैसे वो ऊपर से नीचे जाता है तब तो बड़ी स्पीड से आता है, पर जैसे जैसे प्लेन स्लोप में जाता है वैसे स्पीड कम होती जाती है और फिर अल्टीमेटली वो रुक जाता है एक जगह पे जाके। वैसे ही नदियां भी एक जगह पे जैसे जैसे समुद्र की तरफ बढ़ती है वैसे वैसे स्पीड बहुत स्लो हो जाती है, और जैसे ही समुद्र के पास होती है वहां पर स्पीड उनकी बहुत कम हो जाती है। तो चूंकि स्पीड बहुत कम होगी तो क्या हुआ कि उस पानी के अंदर बहुत सारा सिल्ट था, सॉइल था, सब कुछ मिट्टी विट्टी थी। अब जैसे जैसे स्पीड स्लो होगी तो ऑब्वियसली पानी थोड़ा सा ठहरने लगेगा, और पानी जैसे ही ठहरने लगेगा तो सॉइल है, जो मिट्टी है, वो जम जम के वहां पर लैंड बनाने लग जाएगी बहुत टाइम तक। ऐसा नहीं कि आज हुआ, हजारों सालों से चलता आ रहा है, इसके कारण वहां पर थोड़ा बहुत लैंड बनने लग गया है ना। तो नदियां जो है जैसी एंड होता है नदी का, वैसी वो कुछ इस टाइप से, मान लो कि तुम्हारा ये पूरा समुंदर है, तो समुंदर में ऐसा नहीं कि एक एक पाइप जैसी लाइन है और चली गई, नहीं, ऐसे बहुत सारी ऐसी लेयर्स बन जाती है पानी की, है ना। तो बीच बीच में छोटा छोटा लैंड का पोर्शन बन जाता है, इसको हम डेल्टा बोलते हैं। तो ये जो ब्रह्मपुत्र और गंगा डेल्टा बनाते हैं इसका नाम होता है सुंदरबन डेल्टा, ठीक है। यहां पर बहुत सारे हमको शेर भी मिलते हैं, और ये जो ट्रीज है इनको हम सुंदरी ट्रीज बोलते हैं, ठीक है, ये वहां पर ट्री बन जाते हैं। ये देखो अब ध्यान से, ये पूरी कहानी दिख रही है। ये तुम्हारी है गंगा, इसमें सारी की सारी, ये देखो यमुना यहाँ मिल गई, फिर ये घाघरा, कोसी, गंडक, ये सब यहाँ पर गंगा में मिलती चली गई, और यहाँ पर मिलती चली गई, मिलती चली गई, मिलती चली गई, फिर यहाँ पर आई, यहाँ से आया ब्रह्मपुत्र, इस पोर्शन पे ये गंगा भी मिल गई, ब्रह्मपुत्र भी मिल गई, और मेघना बन के ये देखो माउथ ऑफ द गैंजेस, मतलब कि ये गंगा का एंड है। ये देखो गंगा यहां से खत्म होने वाली है, तो कैसे, ऐसा नहीं कि बिल्कुल ऐसी चली गई, ये बहुत सारी लेयर्स में खत्म हो रही है, है ना, बहुत सारी जगह डेल्टा बना, तो इस, इस पोर्शन को डेल्टा बोलते हैं, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया। अब गंगा की थोड़ी कैरेक्टरिस्टिक्स, ढाई हजार किलोमीटर बहुत लंबी है, ठीक है। अंबाला जो है, Ambala is located on the water divide between Indus and Ganga. ये देखो अंबाला क्यों बोला है, अंबाला एक वाटर डिवाइड है, इंडस और गंगा एक हो जाती अगर अंबाला नहीं होता तो। अंबाला एक वाटर डिवाइड की तरह एक्ट करा, तो ये मान लो तुम्हारी इंडस, ये तुम्हारी गंगा, और ये बीच में तुम्हारा अंबाला। तो अंबाला चूंकि ऊपर है, इंडस गंगा नीचे है, तो इसलिए ये बीच में वाटर डिवाइड की तरह काम करता है, ठीक है। चलो, plains from Ambala to Sundarban stretch over 1800 kilometre but fall slope is hardly 300। इसका मतलब क्या है, देखो बड़ी सिंपल सी बात है, कह रहा है वो कि भाई अंबाला और सुंदरबन के बीच में जो डिस्टेंस है वो 1800 किलोमीटर की है, पर जो तो स्लोप है यानी कि जितना नीचे आ रहा है वो, वो सिर्फ तीन, वो सिर्फ कितना है, हार्डली 300 मीटर है। कहने का मतलब क्या है, जैसे फॉर एग्जांपल यहां से लेके ये ए है, है ना, तुमको बता देता हूं मैं अच्छी तरीके से समझा देता हूं, ये तुम्हारा ए है, ये तुम्हारा बी है। अब ए से लेके बी तक की जो डिस्टेंस है मान लो कि 1000 मीटर है, पर जो स्लोप है यानी कि तुम देखो कि ए और बी कितना ऊपर नीचे है, है ना, इतना ऊपर नीचे, इन दोनों में हाइट का डिफरेंस कितना है, इतना ही है। देखो ए थोड़ा सा ऊपर है, बी थोड़ा सा नीचे है, है ना। तो ए और बी में डिस्टेंस 1000 मीटर है, पर जो स्लोप है यानी कि जो कितना नीचे गया है वो, मतलब ए और बी में कितना हाइट का डिफरेंस है वो मात्र 10 मीटर है, ऐसा मान लो, तो वो स्लोप हो गया, है ना। तो सिमिलरली यहां पर क्या हो रहा है कि इनके बीच में भले 1800 किलोमीटर है पर स्लोप हार्डली 300 मीटर है। 1800 किलोमीटर मतलब कितना हजारों मीटर हो गया और सिर्फ 300 मीटर का स्लोप है, ठीक है। इसलिए जो स्पीड है पानी की वो बहुत स्लो हो जाती है, क्योंकि स्लोप कम है, है ना भाई। ऐसा स्लोप होगा तो पानी फट से नीचे गिरेगा, ऐसा होगा तो धीरे गिरेगा, ऐसा होगा तो और धीरे गिरेगा, ऐसा होगा तो और धीरे गिरेगा, ठीक है। चलो, इसका मतलब सिर्फ एक मीटर छह छह किलोमीटर के ऊपर है, इसलिए वो मियांडर्स बनाते हैं। मियांडर्स में तुमको बता दे क्या होता है। मियांडर्स मतलब कि देखो क्या होता है, जब पानी की स्पीड बहुत स्लो हो जाती है तो पानी को जगह नहीं मिलती क्या फ्लो कहां हो, तो पानी ऐसा सोचता है कि भैया सीधा फ्लो होना जरूरी थोड़ी है, जहां थोड़ी सी ढलान मिलेगी वहां चले जाऊंगा, तो थोड़ी सी ढलान यहां मिली तो यहां चले गया, फिर थोड़ी सी ढलान यहां मिली तो यहां चले गया, फिर थोड़ी सी ढलान यहां मिली तो यहां चले गया, इसलिए वो मियांडर्स फॉर्म करने लग गया, ठीक है। चलो ये देखो, ये तुम्हारा गंगा और ब्रह्मपुत्र वाला ये मिक्सचर है। ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम की बात करते हैं, कहां से राइज होता है? तिब्बत, मानसरोवर बता चुका हूं, ठीक है। अच्छा एक बात ध्यान रखना कि इंडस और सतलज और ब्रह्मपुत्र तीनों बहुत ही पास में चालू होती हैं। तुम देखो कि ब्रह्मपुत्र और इंडस ये दोनों नदियां जो है बहुत ही पास में चालू होती है, दोनों Tibet east of Mansarovar lake यहीं पे चालू होती है दोनों नदियां, पर कितनी अलग अलग जाती है। ब्रह्मपुत्र यहां फ्लो के गंगा में मिलके बे ऑफ बंगाल में मिल रहा है, और इंडस वहां और पाकिस्तान में से जाके अरेबियन सी मिल रही है। भले ही चालू एक जगह पर, पर उनकी डेस्टिनेशन कितनी अलग अलग, कितनी खूबसूरत बात है, ठीक है। चलो इंडस से थोड़ी सी बढ़िया, इसका जो मेनली जो मोस्ट ऑफ द कोर्स है, यानी कि ब्रह्मपुत्र का जो मैक्सिमम कोर्स, कोर्स मतलब क्या है, रास्ता है, जो पूरी नदी है वो मैक्सिमम इंडिया से बाहर ही है, ठीक है। तो इंडस, गंगा, ब्रह्मपुत्र तीनों में इंडस और ब्रह्मपुत्र दोनों इंडिया का मैक्सिमम पोर्शन इंडिया से बाहर है, थोड़ा थोड़ा पोर्शन इंडिया में है, और गंगा का सबसे ज्यादा, गंगा तो ऑलमोस्ट पूरा ही इंडिया में, ठीक है। चलो, it flows eastward parallel to Himalayas, ये ध्यान रखना। अब ये ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नमचा बरवा, ये जो जगह है भाई बड़ी इंपॉर्टेंट है। देखो इतनी खूबसूरत है, मैं तुमको बताऊंगा। बेसिकली क्या होता है कि इंडिया के अंदर ये नदी कहां से एंटर होती है, कोई ना कोई एंट्री पॉइंट तो होगा भाई। जब वो नदी चलती आ रही है, चलती आ रही है, चलती आ रही है इधर उधर से, तो इंडिया के अंदर वो एंटर कहां से होती है, इंडिया के अंदर किस जगह से एंटर होती है, उस जगह को बोलते हैं नमचा बरवा। और ये इतना इसको इतना बता के रखा बड़ा चढ़ा के, क्योंकि यहां पर जो आपकी नदी है ना वो बहुत ही खतरनाक यू टर्न मारती है, ठीक है। जैसे मान लो कि आपकी नदी आ रही है यहां से, यहां से, यहां से, फिर एकदम से इसने यू टर्न मारा और यहां से इंडिया में घुस गया, अरुणाचल प्रदेश में। तो ये तुम्हारे जो पहाड़ है इसको बोलते हैं नमचा बरवा। इतनी खूबसूरत जगह, इतना खतरनाक स्टीप यू टर्न मारती है, इतनी तेज आने वाली नदी भी, कि तुम सोचो कितनी खूबसूरती है ये प्रकृति की, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहां पर इसको क्या बोलते हैं भैया, यहां पर लोकल सब लोगों ने अपना अपना, देखो जहां से नदी जहां थी वहां से अपना नाम दे दिया। अब हम लोग यहां बैठे हुए इंडिया के अंदर तो हमने अपना नाम दे दिया, जरूरी थोड़ी कि पाकिस्तान वाले भी ब्रह्मपुत्र को ब्रह्मपुत्र ही बोलेंगे, है ना, सबका अलग अलग नाम है, ठीक है। तो इन लोगों ने यहां पर इसका नाम दिहंग दे दिया, और it is joined by Dibang and many tributaries to form Brahmaputra in Assam. तो जैसे इंडिया के अंदर घुसती है इसका नाम ब्रह्मपुत्र हो जाता है, सबके नाम अलग अलग, ठीक है। चलो ये देखो, अब ध्यान से देखो, आपकी नदी आ रही है चाइना से, चाइना से आ रही है, चाइना से आ रही है, चाइना से आ रही है, फिर तिब्बत है, यहां से आ रही है, यहां से आ रही है। अब यहां पर देखो ध्यान से, ये नदी एकदम से बेंड हो गई, एकदम से यूटर्न मार ली, एकदम से पलटी मार ली, तो इसको बोलते हैं ग्रेट बेंड। और यह है तुम्हारा नमचा बरवा वाला एरिया। और यहां से फिर एंटर करती है कहां पर, अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। चलो, और फिर अरुणाचल प्रदेश में एंटर करने के बाद इसका नाम ब्रह्मपुत्र हो जाता है। बहुत बढ़िया। अब आ, Tibet carries smaller volume, इसके अंदर पानी जो है वो थोड़ा सा कम हो जाता है। फिर इंडिया के अंदर रेनफॉल बहुत ज्यादा आता है, तो इसके कारण ऑब्वियसली बात है, देखो इस एरिया में वैसे भी रेनफॉल बहुत होता है इंडिया में, तो पानी का वॉल्यूम और बढ़ जाता है और उसके बाद में बहुत सारा वॉल्यूम ऑफ सिल्ट और वो सब जाता है, ठीक है। चलो, Brahmaputra has braided channel in Assam and forms many riverine islands. Riverine island मतलब क्या होता है, जैसे आइलैंड होता है, टापू होता है, तो टापू कहां बनता है, जैसे मालदीव, जैसे मालदीव टापू है, लक्षद्वीप टापू है, वैसे ही ये भी नदियां भी अपने छोटे छोटे टापू बना लेती है इस टाइप के। ये देखो इधर से पानी है, इधर पानी है, पर क्या हुआ कि बीच में चूंकि उनके अंदर पानी की स्पीड बहुत कम हो गई, बहुत सारा वही बार बार बता रहा हूँ, सेडिमेंट्स है, सॉइल है, सिल्ट है, क्ले, बहुत सारी चीजें, तो वो जम जम के जम जम के जम जम के लैंड का पीस बन गया over the period of thousands of years, तो इसलिए इसको बोलते हैं आइलैंड, ठीक है। चलो, हर साल रेनी सीजन में ओवरफ्लो हो जाता है भाई, बहुत बाढ़ आती है, इसके कारण बहुत सारी बाढ़ भी आती है आसाम और बांग्लादेश में, ठीक है। ब्रह्मपुत्र जो है उसके साथ में बहुत सारे डिपॉजिट्स ऑफ सिल्ट होते हैं, तो इसलिए जो रिवर बेड है धीरे धीरे बढ़ जाता है और river also shifts its channel frequently, मतलब इसका रास्ता थोड़ा थोड़ा चेंज होता जाता है। अब आते हैं भैया दूसरे पोर्शन पे जो कि है पेनिनसुलर रिवर्स। अब हमने देख लिया कि भैया पहाड़ी एरियाज में कौन कौन से वो होते हैं, हिमालय से कौन कौन से नदियां आती है। अब पेनिनसुलर रिवर की बात करते हैं। पेनिनसुलर रिवर वो है जो कि हमारे सेंट्रल इंडिया में आती है, जैसे मध्य प्रदेश का एरिया हो गया, थोड़ा सदर्न एरिया हो गया, ठीक है, ये पूरे एरिया में जो जो नदियां हैं, गुजरात साइड में नदियां हो गई, तो यहां पर कोई हिमालय तो है नहीं जो पहाड़ी से नदी ला दे, तो यहां पर नदियां कैसे बनती है, कहां से बनती है, उसके बारे में चर्चा करेंगे। पेनिनसुलर रिवर जो है मेनली इसका जो वाटर डिवाइड है वो वेस्टर्न घाट्स बनाता है, यानी कि वेस्टर्न घाट जो है आपकी वेस्टर्न घाट्स के आसपास ये पेनिनसुलर रिवर्स जो है जनरली फ्लो करते हैं, ठीक है। Major rivers of the peninsula such as Mahanadi, Godavari, Krishna, Kaveri, ठीक है, अब ये ध्यान रखना, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी ये सबसे इंपॉर्टेंट रिवर्स है जो आपके पेनिनसुलर रिवर्स हैं। ये कहीं से कहीं तक भी वहां से ओरिजिनेट नहीं होते, यानी कि हिमालय से ओरिजिनेट नहीं होते, यहीं से ओरिजिनेट होते हैं, बारिश के कारण ओरिजिनेट होते हैं कई बार, या यहाँ पर जो पहाड़ है वहां से ओरिजिनेट होकर फिर ये ईस्टवर्ड चलते हैं, क्योंकि मैंने तुमको बताया ऑलरेडी कि हमारा जो स्लोप है वो टुवर्ड्स ईस्ट है, यानी कि वेस्ट और ईस्ट, तो हल्का सा हमारा जो स्लोप है वो ऐसा है, तो ईस्ट में ऑब्वियसली मैक्सिमम नदियां बे ऑफ बंगाल में जाके धस जाती हैं, ठीक है। चलो, अब these rivers make delta at their mouth, at their mouth, तो माउथ मतलब क्या होता है, जहां से वो खत्म हो रही है, जैसे कि जहां पर वो नदी समुद्र से मिलने वाली है उस एरिया को माउथ बोलते हैं, वहां पर डेल्टा फॉर्म करते हैं, हमको बताइए, ठीक है। बहुत सारी स्ट्रीम्स है जो वेस्टर्न घाट्स की तरफ फ्लो होती है, है ना, flowing west of western Western Ghats. Narmada, Tapi are the only long rivers which flow west and make estuaries, ठीक है। एस्चुअरीज अगेन ये वाला इस टाइप की वो होती है लैंड, जो लैंड फॉर्म हो जाता है, ठीक है। चलो ये ध्यान रखना, नर्मदा और तापी ये ईस्टवर्ड फ्लो होती हैं, ईस्टवर्ड टुवर्ड्स ईस्ट, ठीक है। चलो, अरे sorry, it it flows towards the west, ठीक है, हाँ वही मैं सोच रहा था कि ये स्पेशल रिवर्स है क्योंकि ये वेस्ट की तरफ फ्लो होते हैं, हमारा जो स्लोप है वो ईस्ट की तरफ है, ढलान ईस्ट की तरफ है, फिर भी ये फ्लो जो रिवर्स है ये अगेंस्ट द स्लोप ट्रेवल करती है टुवर्ड्स द वेस्ट, ठीक है। चलो, drainage बेसिन ऑफ पेनिनसुलर, हाँ ये ध्यान रखना कि इनका जो पूरा बेसिन, इनका जो पूरा सिस्टम है बहुत छोटा है as compare to Himalayan rivers. Himalayan rivers बहुत बड़े होते हैं, थोड़े छोटे होते हैं, ठीक है। ये फॉर्मेशन ऑफ डेल्टा बता रखा है कि देखो भैया नदी आती है, अब नदी आती है, नदी की स्पीड स्लो हो जाती है, तो ऐसे थोड़ा थोड़ा करके लैंड जो है, जो पानी है उसके पानी, अब देखो पानी ठहरा हुआ है बहुत सारा, इस एरिया में पानी बहुत स्पीड से फ्लो नहीं हो रहा है, तो पानी ठहरा हुआ है, पानी सालों सालों तक ठहरा रहा, तो क्या हुआ कि पानी के ठहरने के कारण जो पानी के अंदर जो जितने भी सेडिमेंट्स थे, जितना भी सॉइल पार्टिकल्स थे, मिट्टी थी, वो सब जम जम के जम जम के कहीं कहीं पर छोटे छोटे लैंड के पार्टिकल्स बन गए, थोड़े थोड़े लैंड पार्टिकल्स तो नहीं पर लैंड के हिस्से बन गए जहां पर आप जाके खड़े हो सकते हो, ठीक है, बेसिकली। चलो नर्मदा बेसिन। अब, अब जैसे हमने हिमालयन रिवर्स की बात की, हिमालयन रिवर्स के अंदर हमने गंगा, इंडस, ब्रह्मपुत्र की बात की, वैसे पेनिनसुलर रिवर्स में जो मेजर मेजर रिवर्स है उनकी बात करेंगे, जिसमें सबसे पहला है नर्मदा। अब नर्मदा जो है वो कहां से, अमरकंटक हिल्स में, मध्य प्रदेश के अंदर अमरकंटक हिल्स से स्टार्ट होती है और वेस्ट की तरफ फ्लो करती है, ठीक है, in a rift valley due to faulting. अब फॉल्टिंग क्या होता है? फॉल्टिंग बेसिकली क्या होता है, हमारी पूरी धरती के अंदर टेक्टोनिक प्लेट्स होती हैं। टेक्टोनिक प्लेट्स के अंदर क्या होता है कि अब अगर प्लेट थोड़ी सी सेपरेट हुई तो क्या हुआ, देखो ज्यादा डिटेल में नहीं जाना, सिंपल सी बात है। फॉल्टिंग वर्ड का मतलब बता रहा हूं, एग्जाम में नहीं आएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपका ये धरती का टुकड़ा, ये धरती का टुकड़ा है। अब क्या हुआ कि ये धरती के टुकड़े दोनों अलग हो गए, है ना, पहले तो ये जुड़े हुए थे, पर अब क्या हुआ, ये बीच में से अलग हो गए, थोड़े दूर दूर हो गए। तो ये जो पोर्शन है ये नीचे धंस गया थोड़ा सा, है ना, ये थोड़ा सा नीचे धंस गया। तो अब आपका एक लैंड पोर्शन इधर है, एक लैंड पोर्शन इधर है और बीच में ये एरिया है, ठीक है। तो इस एरिया में से ये जो एरिया है जो तुम्हारा एक पैसेज की तरह चैनल की तरह बन गया, यहां से हमारी नदी फ्लो होती है, यहां से हमारी नदी फ्लो होती है, ठीक है। तो नर्मदा जो है वो यहां से फ्लो होती है, ठीक है। चलो अब नर्मदा बहुत सारी फोटोजेनिक लोकेशन बनाता है। दो इंपॉर्टेंट याद रखना, मार्बल रॉक्स इन जबलपुर और धुआंधार फॉल्स, ठीक है। ये देख लो मार्बल रॉक्स, ये देखो हमारा जो नर्मदा है यहां से स्टार्ट होती है, है ना। अब नर्मदा चलती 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 यहां से चलती जा रही है, चलती जा रही, चलती जा रही है, तो ये पूरा नर्मदा का कोर्स है और ये अरेबियन सी में जाके वो हो जाती है। ये देखो एक तो ये मार्बल रॉक्स और एक है धुआंधार फॉल्स, ध्यान रखना। धुआंधार फॉल्स इसलिए बोलते हैं कि भाई धुआं जैसा लगता है, और मार्बल रॉक्स क्योंकि बीच में जॉर्ज टाइप का बनाता है, ठीक है। चलो नर्मदा की जितनी भी ट्रिब्यूटरीज है बहुत छोटी है, और ये एक बात ध्यान रखना नर्मदा की कि जितनी भी इसकी ट्रिब्यूटरीज है, जो भी मतलब ट्रिब्यूटरीज मतलब क्या होती है, जैसे कि गंगा की ट्रिब्यूटरी, गंगा की ट्रिब्यूटरी कौन कौन सी हो गई, यमुना एक ट्रिब्यूटरी हो गई, है ना, जो भी उससे मिल रही है आके, ठीक है। फिर घाघरा, गंडक, कोसी, ये सब उसकी ट्रिब्यूटरीज हो गई जो नदियां उसमें मिल रही हैं। वैसे नर्मदा के अंदर भी और नदियां मिल रही होंगी, ठीक है। तो नर्मदा के अंदर जो भी नदियां मिलती है वो बेसिकली राइट एंगल से मिलती है, मतलब ऐसा नहीं कि कोई, अब यमुना और गंगा कैसे मिलती है कि यमुना और गंगा बहुत देर तक पैरेलल आ रहे फिर आके मिल गई, पर इसके साथ में ऐसा नहीं होता। इसके साथ में कोई पैरेलल, इसके साथ मैक्सिमम सब राइट एंगल्स पे आ रही है कि नदियां ऐसे और मिल गई, है ना। ये देखो ये ऐसे आके मिल गई, ऐसे आके मिल गई, ऐसे आके मिल गई, ऐसे आके मिल गई। इतने नाम याद नहीं रखना, जितने एनसीईआरटी में उतने याद रखना, ठीक है। तापी बेसिन की बात करते हैं। तापी कहां, तापी नदी कहां से चालू होती है? सतपुड़ा रेंजेस में चालू होती है, in Betul district of Madhya Pradesh. तो ये नर्मदा भी मध्य प्रदेश से चल रही है, तापी भी मध्य प्रदेश से चल रही है, ठीक है। ये जो है नर्मदा से काफी छोटी है, ठीक है, ये भी उधर ही जाती है, है ना, ये भी हमारी उधर ही जाती है और बे ऑफ बंगाल में ही मिल जाती है, ठीक है। मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र में कवर करती है, ठीक है। अब ये ध्यान रखना, coastal plains between Western Ghats and Arabian Sea are very slow. देखो सिंपल सी बात है, वेस्टर्न घाट्स, बहुत सारी नदियां वेस्टर्न घाट्स में अराइज होती है। वेस्टर्न घाट्स कौन कौन से भैया? वेस्टर्न घाट्स मतलब ये जो पूरा पहाड़ी एरिया है यहाँ पर, है ना, वेस्टर्न घाट्स और ईस्टर्न घाट्स दो पहाड़ी एरिया है इंडिया के अंदर। तो ये पहाड़ी एरिया, ये पहाड़ी एरिया। अब इस पहाड़ी एरिया में और ये जो तुम्हारा कोस्ट है इसके बीच में लेंथ बहुत कम है, तो ऑब्वियसली जितनी भी नदियां फ्लो होंगी इधर से इधर उनको बहुत कम जगह मिलेगी फ्लो होने की, है ना, तो इसलिए उनकी नदियों का जो लेंथ है वो बहुत छोटी होती है जनरली, ठीक है। चलो, इसलिए इनके कोस्टल रिवर जो होते हैं इनकी लेंथ छोटी होती है। एग्जांपल साबरमती, माही, ब्रह्म, भरत पुजा और पेरियार। कुछ नाम याद रखना है, बहुत सारे याद रखने की जरूरत नहीं है। गोदावरी बेसिन, अब ध्यान रखना भैया, गोदावरी जो है वो लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर है, यानी कि अगर तुमसे पूछा जाए कि सबसे बड़ा पेनिनसुलर रिवर कौन सा है, सबसे बड़ा रिवर नहीं, सबसे बड़ा पेनिनसुलर रिवर। देखो दुनिया में सबसे बड़ा जो रिवर है वो है नाइल। नाइल इजिप्ट में है, एन I L E, Egypt में चलता चलती है वो नदी। इंडिया के अंदर पेनिनसुलर रिवर अगर सबसे बड़ा पूछा जाए तो वो है कौन सा, गोदावरी, ठीक है। फिर अगेन स्लोप वेस्टर्न घाट में चालू होती है, नासिक डिस्ट्रिक्ट ऑफ मध्य प्रदेश, और इसकी लेंथ करीब करीब डेढ़ हजार किलोमीटर है और ये बे ऑफ बंगाल में जाती है ना, वेस्टर्न घाट में। अब देखो सिंपल, ए, एक सिंपल सा लॉजिक समझने की कोशिश करो, ठीक है। आ, ये तुम्हारे मान लो वेस्टर्न घाट्स हैं, है ना, अब ये वेस्टर्न घाट्स हैं। आ, कैसे समझाऊं मैं तुम लोगों को, आ, अच्छा मेरा राइट, ठीक है, अब तुम लोग बस इतना समझना, जो लोकेशन मैं बता रहा हूं उस हिसाब से चलना, ठीक है, क्योंकि थोड़ा बहुत इधर उधर दिख सकता था तुमको। अब ये है हमारा वेस्ट, ये है ईस्ट, इतना ध्यान रखना, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये वेस्टर्न घाट्स हैं, है ना। अब इधर वेस्टर्न कोस्ट है, मतलब अरेबियन सी वाला एरिया, तो जो नदियां यहां से नीचे आके इधर जाएंगी वो ऑब्वियस सी बात है अरेबियन सी में चली जाएंगी। ऐसा तो होगा नहीं कि कोई नदी यहां से चल के उल्टी छलांग मार के निकल जाए, ये तो पॉसिबल ही नहीं। और जो नदियां इस साइड बनेंगी वेस्टर्न घाट के, वो इधर बे ऑफ बंगाल में चली जाएंगी। कोई भी नदी ऊपर तो जाएगी नहीं ना पहाड़ लांघने के लिए, <laughs> है कि नहीं, सीधी सी बात है। तो अगर ये वेस्टर्न घाट्स हैं, यहां पर अरेबियन सी है, यहां पर बे ऑफ बंगाल है, तो जो नदियां इधर से इधर जाएंगी वो इधर के इधर ही निकल जाएंगी, और जो इधर से आएंगी वो इधर के इधर निकल जाएंगी। तो जैसे अब हम पढ़ रहे हैं गोदावरी के बारे में, तो गोदावरी इधर से इधर ही निकल गई, है ना। चलो वेस्टर्न घाट के स्लोप में चालू हुई और फिर इधर निकल गई, है ना, मतलब तुम्हारे ईस्ट की तरफ निकल गई, बे ऑफ बंगाल की तरफ, ठीक है। चलो drainage basin is largest among the peninsular rivers, हमने देख लिया। ये देखो अब फॉर एग्जांपल, अब ये देखो सिंपल सी बात है, ये तुम्हारा वेस्टर्न घाट्स था। अब वेस्टर्न घाट्स के ये, चलो मैं बना देता हूं यहाँ पर, है ना, ये तुम्हारा वेस्टर्न घाट्स था। अब वेस्टर्न घाट्स के इस साइड जो नदियां बनेंगी वो तो बहुत छोटी बनेंगी, क्योंकि वो इधर के इधर ही फट से अरेबियन सी में मिल जाएंगी। और जो इस साइड बनेंगी, जैसे कि गोदावरी है, तो गोदावरी राइट साइड में बनी उसकी, यानी कि ईस्टर्न साइड में बनी, तो ये यहां से जाके लांगेंगी तो नहीं ना पर्वत को पूरा कि इधर से इधर चली गई, ऐसा तो नहीं होगा। तो इसलिए इधर जाके इधर जाके ब्रह्मपुत्र मिल गई। तो तुम देखो इसका कोर्स कितना लंबा, यहां से लेके यहां तक बहुत लंबी नदी भाई, ठीक है। बेसिन कहां का कवर करती है भैया? महाराष्ट्र कवर करती है, फिर मध्य प्रदेश कवर करती है, उड़ीसा, अरुणाचल, सॉरी आंध्र प्रदेश करती है, अरुणाचल प्रदेश अलग हो गया। इसके अंदर बहुत सारे ट्रिब्यूटरीज कौन कौन सी, पूर्णा, वर्धा, अब ध्यान रखना इसकी दो सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज है, वो कौन कौन सी है, बिल्कुल ध्यान रखना नाम, वेन गंगा और पेन गंगा। याद रखो गोदावरी के अंदर, गोदावरी क्या है, सबसे बड़ा पेनिनसुलर रिवर है। गोदावरी के अंदर दो इंपॉर्टेंट नदियां मिलती हैं जो बड़ी हैं, सबसे बड़ी, वेन गंगा और पेन गंगा, ठीक है। एक तो मांजरा याद रख लेना, वेन गंगा ऑब्वियसली गंगा नाम से याद हो जाएगा, एक वेन और एक pen, Wainganga Penganga, Godavari, Godavari Wainganga Penganga, Godavari Wainganga Penganga, ठीक है। और ये मांजरा भी याद रख लेना, ठीक है। इसको दक्षिण गंगा भी बोलते हैं। अब ये ध्यान रखना, गोदावरी जो है वो पेनिनसुलर रिवर्स में बहुत बड़ी है, ऑब्वियसली गंगा से छोटी है, तो इसलिए जैसे अब इंदौर है तो इंदौर को हम क्या बोलते हैं, छोटा मुंबई, है ना, या इस टाइप से बोल देते हैं। तो वैसे ही अब यहां पर ये नदी भी बहुत बड़ी है, तो इसलिए इसको हमने दक्षिण गंगा बोल दिया, क्योंकि गंगा मतलब साउथ में फ्लो हो रही है, तो दक्षिण गंगा का नाम दे दिया क्योंकि बहुत बड़ी है। तो दक्षिण गंगा, वेन गंगा, पेन गंगा, तीन नाम याद रख लेना, ठीक है। अब आते भाई महानदी बेसिन। महानदी बेसिन जो है वो छत्तीसगढ़ के अंदर चालू होती है, उड़ीसा पहुंचती है और वहां से फिर बे ऑफ बंगाल निकल लेती है। 860 किलोमीटर की रेंज है, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा। अब ये नाम याद रख लेना, ठीक है। चारों ये ये रही तुम्हारी महानदी, ये यहां से चालू हुई छत्तीसगढ़ के आसपास, है ना, और यहां से बे ऑफ बंगाल में मिल गई। कृष्णा बेसिन की बात करते हैं। कृष्णा बेसिन जो है महाबलेश्वर के आसपास चालू होता है और ये करीब करीब चौदह सौ किलोमीटर चलता है और फिर बे ऑफ बंगाल में मिल जाता है, ठीक है। आ, इसके अंदर भी तुमको तुंगभद्रा, कोयना, घाटप्रभा, ये जो तुम्हारी ट्रिब्यूटरीज हो गई इसकी, और drainage बेसिन इसका महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में निकलता है। फिर कावेरी बेसिन की बात करते हैं, देखो ऑब्वियसली जो हमारे वो थे, कौन से रिवर्स थे हमारे, हिमालयन रिवर्स थे, उसके अंदर मेजर नाम इंडस, गंगा, ब्रह्मपुत्र थे। थोड़ा बहुत हमने चर्चा उसमें यमुना की की थी। यहाँ पर कुछ रिवर्स के नाम ज्यादा हैं बट जनरल रिवर्स सारे छोटे हैं, ठीक है। चलो इसकी भी ट्रिब्यूटरीज याद रखना कावेरी की। अब आते हुए लेक्स के ऊपर, मतलब रिवर्स का कहानी खत्म हो चुकी है, अब लेक्स की लेक्स की बात करते हैं। अब लेक्स की जब मैं बात करता हूं तो मुझे एक इंसिडेंट याद आता है अपने स्कूल का। क्या हुआ था बेसिकली, जब मैं नाइन्थ क्लास में था तुम लोगों की, तो हमारी क्लास में एक सर आए थे, बहुत सीनियर सर थे, मतलब बहुत एजेड भी थे, बहुत सीनियर भी थे और प्रिंसिपल थे उस टाइम स्कूल के। वो आए क्लास में और ऐसे कुछ टॉपिक पता नहीं क्या चल रहा था, बट रिवर और लेक्स के बारे में चर्चा चल रही थी, है ना। तो उन्होंने पूछा मुझसे कि भैया कोई रिवर का नाम बताओ जो अपने शहर में से निकलता है, मतलब सबसे पूछा था उन्होंने। तो मैंने, मेरे पास में एक दोस्त बैठा, मैंने उसको बोला कि भाई आ, मेरे दिमाग में एक नाम आया था, अब वो नाम, उसका नाम है मीठा तालाब। अब उसके नाम में ही तालाब है, बट मुझे पहले बहुत कंफ्यूजन होता था लेक में और रिवर में। तो मेरे को लगा कि यार पानी है और बड़ा, मुझे समझ ही नहीं आता था कि रिवर और लेक में क्या डिफरेंस होता है। तो मैंने उसको बोला मीठा तालाब सही आंसर है क्या? तो उसने बोला हाँ सही है सही है। तो मैंने सर को बोल दिया सर मीठा तालाब। अब सर को लगा कि मैं मजाक कर रहा हूँ, क्योंकि मीठा तालाब नाम में ही तालाब है, मतलब वो लेक है, रिवर तो है ही नहीं। तो सर को लगा मैं उनके मजे ले रहा हूँ। सर आए मेरे पास, अब क्या होता था ऐसे बेंचेस लगी होती थी और बीच में बहुत सारे बैग्स लगे हुए होते थे, तो सर को रास्ता नहीं मिला आने का, तो उन्होंने बैग हटाया। मेरे को लगा क्यों आ रहे हैं मेरे पास, मेरे पास आया, बोले स्टैंड अप। हाँ सर। एक ऐसा तोड़ से चांटा दिया, ऐसा फट से, मेरा पूरा चश्मा बाहर और मैं सुन, एकदम ऐसी आवाज ही नहीं आ रही कान में एक सेकंड के लिए। सब हंसने लग गए। मेरे को समझ में नहीं आया सर क्यों, वो वहां तक चले गए, उनको त, मैं, मैं तब भी समझ नहीं पा रहा हूं कि मैंने ऐसा क्या बोल दिया। तब मुझे पता चला कि भैया तालाब नाम में ही है, मतलब वो नदी नहीं है। इतनी डम्ब बात की। और फिर मैंने मेरे दोस्त से पूछा कि भाई तुझे पता था तो बताया कि नहीं, तो उसने लगा फिर तुझे चांटा कैसे पड़ता। तो ये एक इंसिडेंट याद है मुझे आज तक। बट इन सबको फायदा है कि मुझे आज तक वो इंसिडेंट याद रहेगा और आज तक मैं कभी नहीं भूल पाया कि तालाब अलग होता है और नदी अलग होती है, ठीक है। तो कई बार चांटा पड़ना भी सही होता है। चलो लेक्स की बात करते हैं, इंडिया के अंदर बहुत सारे लेक्स हैं, ठीक है। सबके अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। कुछ लेक्स परमानेंट है, परमानेंट मतलब कि भैया लेक्स, अब देखो लेक्स और बेसिकली रिवर्स में क्या फर्क होता है कि रिवर्स बहुत लंबे होते हैं, है ना। रिवर्स एक जगह से फ्लो होकर दूसरी जगह पहुंचते हैं, मतलब समुद्र में जाते हैं। लेक्स क्या होता है, लेक्स बेसिकली पानी ठहरा हुआ बहुत सारा जब पानी होता है उसको लेक बोल दिया हमने और कुछ नहीं, ठीक है। लेक तुम खुद भी बना सकते हो, तुम जाओ अपने घर के सामने वाले गार्डन में खोदते रहो खोदते रहो खोदते रहो खोदते रहो दस पंद्रह साल तक और उसमें बहुत सारा पानी भर दो, तुम्हारा बन गया लेक। बहुत सिंपल सी बात है। लेक में कोई ऊपर कहीं सोर्स की जरूरत नहीं है, कहीं डेस्टिनेशन की जरूरत नहीं, लेक वहीं पर ठहरा रहेगा जिंदगी भर, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। कुछ जो है वो रेनी सीजन में चलते हैं, जैसे कि भाई जो जहां पर सेमी, ऑब्वियसली बात है भाई लेक कहीं से पानी आ तो रहा नहीं, सिर्फ एक सिर्फ बारिश से आ सकता है, कोई ऐसा तो है नहीं कि कुछ सोर्स आ रहा है वहां पर पानी का, तो सिर्फ बारिश से आ सकता है, है ना, तो वो हो सकता है, ठीक है। लेक्स कुछ जो है वो एक्शन ऑफ ग्लेशियर्स पे बनते हैं, मतलब कि कई कई जगहों पर क्या होता है कि ग्लेशियर्स मेल्ट हो गया और वहां पर कुछ खाली जगह, खाली गड्ढा पड़ा हुआ था बहुत बड़ा, उसके अंदर पानी भर गया और वो लेक बन के छूट गया, ठीक है। देखो मेजर लेक्स, अब इंडिया के मेजर लेक्स का नाम याद रखना, Wular lake, Sambhar lake, Chilika lake, Kolleru lake और पुलिकट लेक, ये चार पांच नाम याद रखना, ये इंडिया के सबसे बड़े बड़े लेक्स हैं, ठीक है। चलो आ, ऑक्सबो लेक्स, अब मैं तुमको बताता हूँ, ये जो पूरी लाइन है meandering across a flood plain forms of cuts that develop into oxbow lakes. बताऊंगा ऑक्सबो लेक्स क्या होता है, चिंता मत करो, पहले से बोल रखा है मैंने, बताऊंगा, डोंट वरी, ठीक है। लगून्स भी एक इंपॉर्टेंट चीज है, लगून से भी लेक्स बन जाता है, वो भी बताऊंगा तुमको कैसे बनता है, फोटो के साथ तुमको समझ में आ जाएगा, ठीक है। फिर इनलैंड drainage, जैसे कि कई बार क्या होता है कि सांभर लेक इन राजस्थान जो कि एक सॉल्ट वाटर लेक है, सॉल्ट वाटर लेक भी होते हैं और स्वीट वाटर मतलब नॉर्मल वाटर लेक भी होते हैं, ठीक है। चलो अब देखो, अब तुमको बताता हूं ऑक्सबो लेक क्या होता है। देखो सिंपल सी बात है, मिएंडर तो पता समझ में आ गया कि भाई पानी को जब ढलान नहीं मिलती तो इधर इधर ऐसे ऐसे फ्लो होने लगता है। अब क्या हुआ, अब देखो कुछ ऐसा होगा कि तुम्हारा पानी जो है वो फ्लो हो रहा था, है ना, बढ़िया तरीके से। अब बीच में क्या हुआ, कहीं पे ये जो ऐसे ऐसे कट्स बने हुए हैं, तो क्या होगा कि अब जैसे तुम्हारी नदी ऐसे फ्लो हो रही है, ऐसे फ्लो हो रही है, ये देखो ये हमारी नदी ऐसे फ्लो हो रही है, ऐसे फ्लो हो रही है। अब क्या होगा over the period of time, अगर मान लो कि पानी को यहीं से रास्ता मिल गया, है ना, पानी को यहीं से रास्ता मिल गया, देखो और मैं अच्छे तरीके से बताता हूं, मैं खुद ड्रॉ करके बता देता हूं तुम लोगों को थोड़ी मेहनत करके। ये देखो, ये तुम्हारा ऑक्सबो लेक है, है ना। अब क्या हुआ इसमें कि जो पानी तुम्हारा इधर उधर इधर फ्लो हो रहा था, अब क्या हुआ over the period of time, या इसको चलो और अच्छे से बना देते हैं, है ना, ये है ना। अब over the period of time क्या हुआ कि पानी फ्लो हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है। अब मान लो कि किसी भी कारण से तुम्हारा जो पानी था उसको यहां से यहां तक जाने का सीधा रास्ता मिल गया, है ना, मतलब जब वो पानी इधर से आ रहा है, इधर से आ रहा है, तो अब इधर जाने के बजाय उसको रास्ता मिल गया, थोड़ा बहुत गड्ढा होके, थोड़ा बहुत टकरा टकरा के over the period of time, सालों से 100 200 500 साल के अंदर उसको ये रास्ता मिल गया ऐसा, तो वो पानी ऑब्वियसली सीधे यहां से यहां चले जाएगा, है ना। भाई पानी को छोटा रास्ता मिल गया तो पानी यहीं से ही निकल जाएगा। तो उस केस में क्या होगा कि ये वाला जो पोर्शन है धीरे धीरे ये अलग हो जाएगा, क्योंकि यहां पर पानी आएगा ही नहीं, पानी यहां से यहां पहुंच जाएगा, तो यहां पर पानी आने का सवाल ही नहीं उठता कि नया पानी आ रहा है। तो धीरे धीरे करके क्या होगा कि ये ठहरा हुआ रहेगा, और ठहरा हुआ रहेगा तो यहां पर धीरे से तुम्हारी जो, जो उसके अंदर जितना भी मटेरियल होगा, सेडिमेंट्स होंगे, उससे क्या होगा कि लैंड बनने लग जाएगा। तो इस पोर्शन में तुम्हारा एक लैंड का पीस बन जाएगा। तो उससे क्या होगा कि ये नदी तुम्हारी अलग हो गई और ये पोर्शन ऑफ लेक, ये पोर्शन ऑफ पानी अलग हो गया, जो बिल्कुल अलग है नदी से। तो इसलिए इसको बोलते हैं ऑक्सबो लेक, ठीक है। तुम देखो ध्यान से, पानी ऐसे ऐसे जा रहा था, अब क्या हुआ कि बीच में पानी को यह रास्ता मिल गया, है ना, तो पानी ऐसे फ्लो होने लग गया, तो ये जो बचाव पोर्शन है ये अलग कट के बाहर आ गया, इसलिए इसको बोलते हैं ऑक्सबो लेक, ठीक है, ये कट के बाहर निकल गया, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। Fresh water lakes mainly Himalayan region में मिलते हैं, ऑब्वियसली बात है क्योंकि हिमालयन रीजन में पानी बहुत साफ होता है, इसलिए फ्रेश वाटर लेक्स वहां पे मिल जाते हैं, ठीक है। जितने भी ग्लेशियर ओरिजिन के होते हैं, ठीक है, तो ग्लेशियल ओरिजिन मतलब कि जो ग्लेशियर से बनते हैं, ठीक है, ग्लेशियर से बनते हैं, कहीं पे भी गड्ढा हो वहां पर थोड़ा सा पानी मेल्ट होकर चले गया तो वो ग्लेशियल लेक बन जाता है, ठीक है। फिर Wular lake in Jammu Kashmir, this is the result of tectonic activity. हाँ, कुछ लेक्स ग्लेशियल लेक्स है कि भैया क्या हुआ कि थोड़ा सा गड्ढा था, है ना, एक बहुत बड़ा, बहुत ही बड़ा बर्फ का टुकड़ा आया, जमीन पर टकराया और जमीन को नीचे धस दिया उसने, है ना, और वो यहीं पे पड़ा रह गया और over the period of time पिघल गया और वहां पर लेक बन गया। तो ये ग्लेशियल लेक है क्योंकि बर्फ से बना है। टेक्टोनिक एक्टिविटीज मतलब कि आपकी जो पूरी दुनिया है ये प्लेट्स पे बनी हुई है, टेक्टोनिक प्लेट्स पे, तो थोड़ा बहुत अगर ऊपर नीचे ये प्लेट्स हो गई या थोड़ी सेपरेट हो गई तो बीच में थोड़ा सा गड्ढा बन गया, गड्ढा बन गया और पानी घुस गया, पानी घुस गया तो लेक बन गया, ठीक है। बहुत बढ़िया, सिंपल सी बात है। इंडिया के अंदर जो सबसे बड़ा फ्रेश वाटर लेक है वो वुलार लेक है, ठीक है। दल लेक, भीमताल, नैनीताल, लोकताक, डल लेक तो सुना ही होगा श्रीनगर में, मैं गया था, बड़ी खूबसूरत सी जगह, ठीक है। Lakes of large extent are called seas. आप देखो कई बार क्या होता है कि बहुत जो बड़े लेक्स होते हैं उनको हम सी बोल देते हैं कि दिस इज सी, ठीक है, जैसे कि कैस्पियन, डेड सी, ठीक है। चलो नेचुरल लेक्स के अलावा हम बहुत सारे मैन मेड लेक्स भी बनाते हैं हमारी जरूरत के लिए, तो वो डैमिंग के लिए बन जाते हैं कई बार, ठीक है। लेक्स हमारे लिए बहुत जरूरी भी होते हैं, है ना। चलो जब अब देखो लेक जरूरी क्यों होते हैं, क्योंकि जब मान लो बहुत ज्यादा बारिश आ रही है, बहुत ही ज्यादा बारिश आ रही है कहीं पे, तो मान लो कि भैया मान लो अगर लेक नहीं होता, लेक क्या होता है बेसिकली कि भाई तुम्हारी धरती है, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे ऐसा एरिया होगा और फिर वापस से धरती होगी, तो इस बीच में जो भरा होगा वो पानी होगा, है ना, तो ये हो गया तुम्हारा लेक। अगर ये लेक नहीं होता तो जितनी भी बारिश आती वो सब इस प्लेन एरिया में आती, और बारिश बढ़ बढ़ के बढ़ बढ़ के फिर बाढ़ में रिजल्ट कर देती अगर उसी जगह पड़ती तो। पर लेक्स के कारण क्या होता है कि जब बारिश आती है, है ना, और मान लो कि उस लेक में आधा ही पानी भरा हुआ है, इतना ही पानी भरा हुआ है, तो क्या होगा कि उस पानी को ऑब्वियसली पहले जगह मिल जाएगी इस लेक में भराने की, तो वो पहले इस लेक को भरेगा बजाय कि फ्लड करने के, है ना, सीधी सी बात है, है ना। तो इसके कारण बहुत ज्यादा, अब जैसे फॉर एग्जाम्पल तुम सोचो कि एक बड़ी सी बड़ी सी एक टेबल है, उस टेबल में बीच में एक ऐसा छेद मान लो, या छेद भी नहीं, एक नीचे ऐसा एक बॉटल, एक एक हॉलो एरिया है, तो जब तुम उस टेबल के ऊपर बहुत सारा पानी ढोलोगे तो पानी सब जगह नहीं जाएगा, वो पानी उस गड्ढे में चले जाएगा सबसे पहले। तो इसके कारण क्या होता है, फ्लडिंग बहुत ज्यादा बच जाती है, ठीक है। चलो हाइडल पावर के लिए भी बनता है। हाइडल पावर, अब देखो ये अपने आप में एक साइंस है कि इससे हाइडल पावर कैसे बनते हैं, बट इतना ध्यान रखना कि लेक्स के कारण हम हाइडल पावर यानी कि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। चलो आसपास का क्लाइमेट इसके कारण मॉडरेट रहता है, ना ज्यादा गर्मी होती है ना ज्यादा ठंडी होती है, एक्वेटिक इकोसिस्टम को भी ध्यान देता है, नेचुरल ब्यूटी बनती है, टूरिज्म बनता है। जैसे भोपाल है तो भोपाल लेक सिटी है, या उदयपुर का लेक पैलेस है जहां पर वो ताज होटल बना हुआ है, तो वो भी अपने आप में एक टूरिस्ट टूरिस्ट एरिया है, है तो वो लेक ही, पानी तो ठहरा हुआ है, पानी तो आगे जा नहीं रहा है, बट फिर भी वो कितनी खूबसूरत जगह बन जाती है, ठीक है। ये सब लेक के कारण है। अब रिवर्स का क्या रोल है इकोनॉमी में, मतलब रिवर्स देश की इकोनॉमी को कैसे बढ़ा रहा है, देश को कैसे आगे लेके जा रहा है, तो उसकी बड़ी सिंपल सी बात है। देखो क्या होता है basically over the period of time, जब सबसे पहले लोग बसना चालू हुए थे, बस्तियां बसना चालू हुई थी, तो लोगों की पहली प्रेफरेंस होती थी कि भैया नदी के पास में घर बनाओ, घर जब भी बनाओ तो नदी के पास बनाओ। क्यों नदी के पास में बनाओ? क्योंकि सारी जिंदगी की जितनी भी जरूरतें हैं वो सब पानी से पूरी होती हैं, और जब तुम्हारे पड़ोस में ही पानी होगा तो तुम्हें हवा, तुमको एग्रीकल्चर करना है, तुमको खेती करनी है, तुमको घर के लिए पानी चाहिए, तुमको खाने के लिए पानी चाहिए, सारी चीजों के लिए पानी पास से मिल जाएगा। तो इसलिए हमेशा जो पहली बस्तियां बनी वो पानी के पास में ही बनी, ठीक है। चलो रिवर बैंक जो है वो शुरू से ही सेटलर्स को, यानी कि जो लोग सेटल होना चाहते हैं उनको अट्रैक्ट कर रहा है, ठीक है। चलो रिवर्स जो है उनको इरिगेशन, नेविगेशन सबके लिए यूज होता है। हाइड्रो पावर जनरेशन मतलब कि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट के लिए होता है। कैसे जनरेट होती है तुम्हारे काम की बात है ही नहीं, बस तुम इतना ध्यान, क्योंकि अगर मैं बताने जाऊंगा तो वो दस मिनट लग जाएंगे और अभी के टाइम पे हमको इतनी जानने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। रिवर पॉल्यूशन, अरे भाई इंपॉर्टेंट चीज है, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, बट हमको आती भी इजीली आती है। रिवर पॉल्यूशन क्या होता है भैया, पानी को गंदा कर देना। तो बहुत टाइम से हो रहा है, ये वही घिसी पिटी कहानी है जो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं और बिल्कुल फिफ्थ क्लास से जो आंसर लिख रहे हैं ना, ड्यू टू फैक्ट्रीज, फैक्ट्री का जो वेस्ट है वो पानी के अंदर चले आता है तो पानी गंदा हो जाता है। फिर उसके बाद में लोग पानी के अंदर कपड़े धोते हैं, लोग पानी के अंदर गाय भैंस धोते हैं, लोग पानी के अंदर नहाने चले जाते हैं तो पानी गंदा हो जाता है। बस वही कहानी इसके अंदर लिखनी, ठीक है। डोमेस्टिक, म्युनिसिपल, इंडस्ट्रियल वेस्ट, हर तरीके का वेस्ट होता है। डोमेस्टिक वेस्ट मतलब लोगों ने घर के अंदर जो खाना बनाया कचरा फेंका उसको पानी में डाल दिया, ठीक है।
म्यूनिसिपल वेस्ट मतलब कि भाई पूरा कचरा इकट्ठा हुआ उसको पानी में डाल दिया। इंडस्ट्रियल वेस्ट मतलब इंडस्ट्रीज बहुत सारा काम कर रही है, फैक्ट्रीज के अंदर वो बहुत सारे वेस्ट निकल रहा है, उस वेस्ट को उन्होंने पानी में डाल दिया बिना प्रोसेस किए हुए, ठीक है। तो इसलिए कारण जो है पानी वो खराब होता जाता है, उनका वॉल्यूम भी कम होते जाता है, ठीक है। चलो फिर इससे पानी की क्वालिटी भी कम होती है और सेल्फ क्लींजिंग कैपेसिटी भी कम होती है। देखो अब गंगा एक ऐसी नदी है जो कि खुद से साफ हो जाती है, मतलब अगर आप गंगा को थोड़ा सा गंदा कर दो ना तो गंगा खुद से साफ हो जाती है। उसके अंदर इतने सारे अच्छे मतलब सब कुछ होते हैं, सेडिमेंट्स होते हैं, न्यूट्रिएंट्स होते हैं, मिनरल, सब कुछ अच्छा अच्छा होता है। पर एक पॉइंट पर अगर आप इतना गंदा कर दो तो वो खुद भी साफ नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो इतना गंदा कर देने से, जैसे अब आज के डेट में हमने गंगा को इतना गंदा कर दिया है कि जो उसकी सेल्फ क्लींजिंग कैपेसिटी थी उसको हमने पूरी तरीके से नष्ट कर दिया है, ठीक है। चलो इंक्रीजिंग अर्बनाइजेशन और इंडस्ट्रियलाइजेशन इतना गंदा करते हैं कि भाई वो सेल्फ क्लींज हो ही नहीं पाता है, ठीक है। अभी तुम्हारे पास में पूरी की पूरी कहानी दे रखी है और इसी के साथ में हमने कंप्लीट कर लिया है drainage चैप्टर बड़ी तबाही तरीके से। तुम बोलोगे भैया सिंपल, अरे मेरी जान बिल्कुल सिंपल है, फटाफट क्विक कर लेते हैं। इस चैप्टर के अंदर सिर्फ तीन चीजों को ध्यान रखना है, एक तो हिमालयन रिवर्स, एक पेनिनसुलर रिवर्स और एक लेक्स, दैट्स इट. इसके बाद में जो लास्ट में टॉपिक है रिवर पॉल्यूशन और रिवर इकोनॉमी, ये एक एक क्वेश्चन बन सकता है, इससे और ज्यादा नहीं बनेगा, ठीक है। एक क्वेश्चन बन सकता है तुम्हारा रिवर पॉल्यूशन से, एक क्वेश्चन बन सकता है कि how is river helping in the economy of a country या economy of a particular city या कुछ भी, ठीक है। तो उसका एक सवाल बन सकता है जो कि इन स्लाइड्स के अंदर लिखा हुआ पॉइंट से सफिशिएंटली हो जाएगा। Peninsular rivers, sorry Himalayan river सबसे पहले देखा, हिमालय से ओरिजिनेट होते हैं, हिमालय से ओरिजिनेट बहुत लंबे होते हैं, बहुत फास्ट होते हैं, जैसे जैसे नीचे आते हैं स्पीड कम होती जाती है, स्पीड कम होती जाती है, होती जाती होती है, और जब बिल्कुल नीचे आ जाते हैं तो भैया वो बहुत सारे टाइप के लैंड फॉर्म कर देते हैं, क्योंकि उसके अंदर बहुत सारा सॉइल होता है, सेडिमेंट होता है, वो सब जमे हुए होते हैं, तो धीरे धीरे करके वो जमे हुए होते हैं। तो जब वो हजारों साल, सैकड़ों सालों से जब वो वहीं पे मिट्टी जम जाती जम जाती जम जाती, एक लैंड फॉर्म कर लेती है, ठीक है, डेल्टा हो सकता है वो, ठीक है। अब same goes for peninsular river, peninsular river दो जगह पे जा सकते हैं, मेनली जो मैक्सिमम रिवर्स है इंडिया के वो किधर की साइड फ्लो होते हैं, ईस्ट की साइड। देखो वेस्ट बंगाल वेस्ट में नहीं है, बस इतना ध्यान रख लो, तो कभी नहीं भूलोगे जिंदगी में, जिंदगी में कि ईस्ट का वेस्ट का, इतना ध्यान रख लो कि वेस्ट बंगाल वेस्ट में नहीं है, ठीक है। मैक्सिमम नदियां ईस्ट में फ्लो होती क्यों होती है? क्योंकि भैया इंडिया जो है वो हल्का सा टेढ़ा है, वेस्ट में ऊपर है, ईस्ट में नीचे है, तो नदियां ऑब्वियसली उधर फ्लो होती हैं। बट कुछ नदियां जो वेस्टर्न घाट्स के इधर है, है ना, वेस्टर्न घाट्स के भी वेस्ट में है, तो वो ऑब्वियसली उधर ही जाएंगी, वो ऐसे घूम के थोड़ी आएगी पहाड़ पार करके, ठीक है, तो उधर चली जाती है। जैसे उसका एग्जांपल हमने देखा नर्मदा, ठीक है। तो इस टाइप से हमको चार पांच एग्जांपल्स इसके दे रखे हैं पेनिनसुलर रिवर्स के, और बाकी मेनली जो तीन चार एग्जांपल्स हैं वो उसके दे रखे हैं। हर नदी के बारे में, हर नदी के बारे में बस आपको इतनी चीजें याद रखनी, कुछ समझने वाली नहीं इसमें, याद रखने वाली है कि वो कहां से ओरिजिनेट हो रही है, कहां खत्म हो रही है, उसके बीच में क्या क्या स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स है कि वो कुछ नई चीज बना रही है, कुछ अलग कर रही है, कहां कहां से वो फ्लो हो रही है, कौन कौन से स्टेट्स है, स्टेट्स याद रख लेना, सिटीज इतना ज्यादा जरूरी नहीं है, कहां पर वो खत्म हो रही है, ठीक है, और उसकी ट्रिब्यूटरीज या डिस्ट्रीब्यूटरीज कौन कौन सी, बस दैट्स इट. उसके बारे में ज्यादा जानकारी और ज्यादा चाहिए ही नहीं, ठीक है। विद दैट बीइंग सेड हमने कंप्लीट कर लिया drainage चैप्टर। हम लोग मिलते हैं अगले Jwala लेक्चर के अंदर। तब तक अगर आपने Padhle की ऐप डाउनलोड नहीं किया तो इस चैप्टर के नोट्स आपको Padhle की ऐप को देखने को मिल जाएंगे, जो बहुत अच्छे तरीके से नोट्स बने हुए हैं, आप लोग उसको इजीली रेफर कर सकते हो। आपको एनसीईआरटी रीड करने की ऑलमोस्ट जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जितनी भी स्लाइड्स हैं एनसीईआरटी से बनी है और जो नोट्स हैं वो भी इन स्लाइड्स और एनसीईआरटी के थ्रू ही बने हुए हैं। अगर आप लोगों ने Padhle को Telegram पर फॉलो नहीं किया तो जाकर फटाफट कर लो, WhatsApp पे नहीं किया तो वो भी कर लो, और class 9th के सबसे ज्यादा चहीते चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लो। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट Jwala लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए good bye, take care, love you all, all the best, जय हिंद, वंदे मातरम।